बिहार में होने वाले सातवें चरण की शिक्षक भर्ती में लगभग ढाई लाख से ज़्यादा पद हैं। इस भर्ती परीक्षा को लेकर के सभी राजनीतिक पार्टियां अब राजनीति करने लगी हैं। आज बिहार के शिक्षा मंत्री का एक प्रमुख स्टेटमेंट आया है परीक्षा को लेकर के। इसके अलावा बिहार के मुख्यमंत्री का भी प्रमुख स्टेटमेंट आया है, जिसे जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि विवाद हो रहा है बीपीएससी के द्वारा आयोजित की जाने वाली सुपर टेट की परीक्षा को लेकर के। अभ्यर्थी लगातार और नियोजित संस्थाओं के द्वारा पहले से जो नियोजित शिक्षक हैं उनके द्वारा लगातार ये कहा जा रहा है कि जब पहले से हमारे पास बीटीईटी और सीटीईटी पास अभ्यर्थी हैं तो उनके लिए अलग से परीक्षा कराने की क्या आवश्यकता है। इस पर क्या कुछ बिहार सरकार का पक्ष है, ये जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। लगातार जो नियोजित शिक्षक हैं वो एक तरीके से खुले मंच से दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बिहार में और लोकसभा चुनाव 2024 भी होने वाला है। इसके अलावा बिहार में विधानसभा चुनाव को भी लेकर के और इस समय जो प्रमुख मुद्दा है वहां पर जातीय जनगणना को लेकर के, इसको लेकर के जो नियोजित शिक्षक है वो एक तरीके से दबाव बना रहे हैं कि नियोजित शिक्षकों के माध्यम से ही जन, जा, जातीय जनगणना हो रही है, उसको वो लोग रोकने के लिए कह रहे हैं ताकि सरकार पर दबाव बने और वो बीपीएससी के माध्यम से होने वाली इस परीक्षा पर रोक लगा दे। जिस पर बेसिक जो शिक्षा मंत्री हैं बिहार के, उनका स्पष्ट शब्दों में कहना है कि अगर जो टीचर पहले से जो कुछ पढ़ा रहे हैं या फिर जो कुछ भी उन्होंने बीएड बीटीसी के दौरान ट्रेनिंग में पढ़ा है उसमें से दो चार सवाल पूछ लिए जाएं तो इसे घबराने की आवश्यकता नहीं है। साफ शब्दों में उनका ये इशारा है कि आप कितना भी दबाव बना लीजिए, बीपीएससी के माध्यम से होने वाली परीक्षा जिसे सुपर टेट कह सकते हैं आप, वो होकर रहेगी। इसके अलावा जो बीपीएससी के माध्यम से होने वाली नियोजित शिक्षक इस परीक्षा को पास करके जाएंगे उनको राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा। अभी वो राज्यकर्मी नहीं है, अभी वो नियोजित शिक्षक के तौर पर कार्य करते हैं और उसके बाद से उनकी सैलरी भी बढ़ेगी और साथ ही साथ एक तरीके से जो सुविधाएं मिलती है राज्यकर्मी को वो सुविधाएं भी उनको उनके द्वारा देने के लिए विश्वस विश्वस्त किया गया है। इन सब के बाद से राजनीतिक पार्टी भी अब देखेंगे कि ये पूरे राजनीति पर उतर आई है। आप लोग देखेंगे कि उत्तर बिहार से सटे उत्तर प्रदेश में जिस पार्टी की सरकार है वहां पर वो विपक्ष में है, वहां पर उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि एक अलग से परीक्षा कराने की क्या आवश्यकता है। तो बिहार से सटे उत्तर प्रदेश में भी जब उन्हीं पार्टी की सरकार है तो यहां पर सुपर टेट क्यों कराया जा रहा है। तो ये सब समझने की बात है कि आखिर दूसरे राज्य में जब उसी पार्टी विशेष की सरकार है तो वहां पर सुपर टेट अच्छा माना जा रहा है और वहां पर जब वो विपक्ष में है तो उसका विरोध कर रहे हैं। तो आपको खुद समझना होगा कि क्या आपके लिए फायदेमंद है या फिर कोई आपको ऐसा तो नहीं कि एक तरीके से सिर्फ राजनीतिक मुद्दा आपको बना करके तो नहीं छोड़ा जा रहा है। तो ये चीज़ें आपके लिए समझना बेहद जरूरी है। और ये एक तरीके से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में भी ये सभी चीज़ें हो चुकी हैं कि जो यहाँ पर भी लगातार समान वेतन समान कार्य का मुद्दा उठता रहता है कि जो सहायक अध्यापक हैं और जो शिक्षा मित्र हैं समान काम समान वेतन की मांग करते हैं। अब जो सहायक अध्यापक हैं जो सुपर टेट की परीक्षा क्लियर करके आ रहे हैं या फिर जो टेट सीटेट पास है, शिक्षा मित्र में से बहुत से शिक्षा मित्र अभी टेट सीटेट नहीं पास है, तो कैसे उनको एक पैमाने पर रखा जा सकता है? हाँ, मानदेय जरूर बढ़ाना चाहिए, लेकिन एक काम एक समान वेतन ये पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि सीधे तौर पर आरटी एक्ट इसका विरोध करता है। आरटी एक्ट में साफ शब्दों में लिखा गया है कि कोई भी शिक्षक शिक्षक के पद पर तभी तैनात हो पाएगा जब वो सभी मापदंड वो पूरा करेगा। 2011 में जो आरटी एक्ट को पूर्ण तरीके से लागू कर दिया गया, उसके बाद से शिक्षक पात्रता परीक्षा पास होना अनिवार्य है और ये केवल एक पात्रता परीक्षा है। इसका मतलब ये नहीं कि इसको क्वालिफाई करने के बाद आप शिक्षक बन ही जाएंगे। इसके बाद से राज्य सरकार का अलग अलग नियमावली होती है, जैसे कि उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ इक्यासी नियमावली में लगातार कई बार संशोधन किए गए और बीसवें संशोधन के अंतर्गत पिछली दो भर्तियां अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती कंप्लीट कराई गई। और वहीं नियमावली 2023 के रूप में आप देखेंगे बिहार में जारी किया गया, जिसमें सुपर टेट की परीक्षा को इंट्रोड्यूस किया गया बीपीएससी के माध्यम से कराने के संदर्भ में। तो ये सबके लिए बेहतर है, क्योंकि आप खुद देखिए ना, सीटेट की परीक्षा को लेकर के कितना विवाद मचा था बिहार में। पूरे देश भर में जो सीटेट में पासिंग का प्रतिशत है वो लगभग 35 से 40 प्रतिशत है प्राइमरी का, और अगर केवल आप बिहार में देखेंगे तो केवल 5 प्रतिशत है। बावजूद इसके इतना ज़्यादा वहां पर धांधली उजागर हुआ था, लगातार बिहार से इस प्रकार की खबरें आ रही थी कि एक अभ्यर्थी की जगह दूसरा अभ्यर्थी बैठ करके परीक्षा दे रहा था। तो अगर केवल एकेडमिक के बेस पर या फिर केवल सीटेट के बेस पर, केवल बीटीईटी के बेस पर अगर भर्ती परीक्षा कंडक्ट कराई जाती है, भर्ती केवल कंडक्ट कराई जाती है, तो इसमें बहुत ज़्यादा धांधली होने की संभावनाएं रहेंगी। और अगर बीपीएससी परीक्षा कंडक्ट कराती है तो निश्चित तौर पर एक निष्पक्ष पूरी भर्ती प्रक्रिया हो सकती है। तो ये एक अच्छा कदम है, क्योंकि आज नहीं तो कल तो शिक्षा में सुधार करना ही है। बिहार की शिक्षा व्यवस्था किसी से छुपी नहीं है, वहाँ के जो टीचर हैं किस प्रकार से पढ़ाते हैं या फिर वहाँ का शिक्षा का स्तर क्या है, किसी से छुपा नहीं है। बिहार में अगर आप देखेंगे तो 3 वर्षीय जो डिग्री कोर्सेज होते हैं उसको कंप्लीट करने में अभ्यर्थियों को 5 से 6 साल का समय लग जाता है। यूनिवर्सिटीज उस लायक है ही नहीं कि 3 साल में उनका पूरा डिग्री कंप्लीट करके दे दे, 3 साल में उनका परीक्षा कंप्लीट करा करके दे दें। तो कभी ना कभी तो शुरुआत करना होगा, तो क्यों ना प्राथमिक से ही शुरुआत किया जाए। और वहीं अगर शुरुआत बिहार सरकार ने की है तो इसको कहीं ना कहीं समर्थन मिलना चाहिए और इसको राजनीतिक मुद्दा बना करके विपक्षी पार्टियां इसको हाईलाइट कर रही है। जबकि आप देखेंगे बिहार से सटे उत्तर प्रदेश में इसी सुपर टेट की परीक्षा को जब इंट्रोड्यूस किया गया था तो सरकार ने अपना पीठ थपथपाया था कि शिक्षा में एक क्रांतिकारी परिवर्तन ला रही है, और जब वहीं बिहार में हो रहा है तो वहां पर सत्ता दल वहां पर विपक्ष में तो उसका विरोध किया जा रहा है। तो आप खुद समझ सकते हैं कि ये एक राजनीतिक मुद्दा केवल बनाया जा रहा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। क्योंकि अगर शिक्षा में सुधार करना है तो वो प्राइमरी से ही करना होगा, अचानक से आप रातों रात व्यवस्था नहीं सुधरेगी। अगर एक अच्छा पहल किया गया तो निश्चित तौर पर बिहार राज्य सरकार का समर्थन होना चाहिए। देखिए, बहुत सारे अभ्यर्थी जो 4 साल से शिक्षक भर्ती 7वें चरण का वेट कर रहे थे, उनके लिए निश्चित तौर पर समय कठिन होगा और उनके लिए एक तरीके से आ, सरकार ने कुछ ठीक किया भी नहीं है। यहाँ पर सरकार की कमी ये थी कि जब आपको ये सभी चीज़ें करनी थी तो थोड़ा सा 4 साल समय ना लेकर के एक आध साल में ये सभी चीज़ें करनी चाहिए थी। लेकिन ये एक राज्य विशेष का मामला नहीं है। आप उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो दो हज़ार सत्रह अट्ठारह से ही यहाँ पर एक शिक्षा सेवा नियमावली बनाने की बात चल रही है, जो कि पाँच साल चार साल हो चुके हैं, अभी तक नियमावली धरातल पर नहीं है। उत्तर प्रदेश में शिक्षक पात्रता परीक्षा पिछले साल भी नहीं हो पाई थी और इस साल हो भी पाएगी या नहीं, ये भी अधर में लटका हुआ है। इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से tgt pgt 2022 की वैकेंसी का परीक्षा इसी वजह से नहीं हो पा रहा है क्योंकि वहां पर कोई भी सदस्य नहीं है और नया शिक्षा सेवा नियमावली का अभी तक गठन नहीं हो पाया है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती की बात कर लीजिए, इसके अलावा उच्चतर शिक्षा विभाग में भर्तियों की बात कर लीजिए, सभी भर्तियां लटकी हुई हैं। क्यों? क्योंकि एक आयोग नहीं बन पा रहा है। तो ये सभी चीजें निश्चित तौर पर बिहार सरकार को इस पर जोर देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो नियमावली जारी की है वो बहुत अच्छा है, काबिल तारीफ है, लेकिन उसमें कम से कम एक टाइम बॉन्ड होना चाहिए कि जब राजनीतिक इस प्रकार का कोई भी चुनाव होता है तो उसके लिए टाइम बाउंड होता है कि इतने समय में आपका चुनाव हो जाएगा, इतने समय में रिजल्ट आ जाएगा। ये सभी चीजें भर्तियों में भी होना चाहिए। चार साल से नियमावली बन नहीं पा रही थी, अब नियमावली बनी तो उसके लिए टाइम बाउंड नहीं दिया गया है। कम से कम एक टाइम बाउंड हो कि हाँ कौन सा आयोग कराएगा, कब नोटिफिकेशन आ जाएगा, कब परीक्षा हो जाएगी, कब इसके लिए काउंसलिंग हो जाएगा, कब नियुक्ति पत्र दे दिएगा। ये सब जब तक टाइम बाउंड नहीं दिया जाएगा तो अभ्यर्थी अपने आप को ठगा महसूस करेंगे ही करेंगे। और यही हाल उत्तर प्रदेश में भी हो रहा है। लगातार इसके लिए समीक्षा बैठक तो की जाती है, लेकिन टाइम बाउंड नहीं दिया जाता कि कितने समय में ये आयोग गठन हो जाएगा, क्योंकि लगभग तीन से चार साल पांच साल से ये आयोग गठन की चर्चा चल रही है, लेकिन अभी तक धरातल पर ये निकल करके आना कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के मन में एक संदेह पैदा करता है कि वाकई में सरकार गंभीर है अथवा नहीं। आपको क्या लगता है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।